वैसे तो चुकंदर का जूस पीने के कई फायदे हैं, लेकिन 90 प्रतिशत लोग चुकंदर का जूस गलत तरीके से बनाते हैं, जिसकी वजह से beetroot juice पीने का फायदा कम, नुकसान ज्यादा हो सकता है। अगर आप मेरी इस वीडियो को देखकर चुकंदर का जूस बनाएंगे तो इसका स्वाद लगभग 80% बढ़ जाएगा और इसका फायदा पहले से ज्यादा आपको मिलने वाला है। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं beetroot juice बनाने का सही तरीका। चुकंदर का जूस बनाते समय आप एक काम जरूर करें, जब भी आप चुकंदर का जूस बनाएं इसके साथ एक गाजर को जरूर ऐड करें, क्योंकि गाजर खाने से आपकी आंखों की रोशनी बढ़ेगी, आपके दिल के लिए भी काफी फायदेमंद है और इसके साथ ही खून की कमी को भी दूर करता है और भी कई तरह के फायदे गाजर में पाए जाते हैं। सबसे पहले हम गाजर और चुकंदर को अच्छी तरह से वॉश करेंगे और इसके बाद इन दोनों चीजों के हम छिलके उतार लेंगे। तो इनको उतारने में ज्यादा समय भी नहीं लगेगा। तो हमने गाजर के छिलकों को उतार लिया है, अब हम चुकंदर के छिलकों को भी उतार लेंगे। और दोस्तों इसका जूस बनाने के लिए छिलकों को उतारना जरूरी है, क्योंकि छिलकों के साथ तो आप इसका जूस बना ही नहीं सकते हैं। अब जैसे कि हमने चुकंदर के भी छिलकों को उतार लिया है, इसके बाद हम इसके छोटे छोटे पीस बना लेंगे। इसी तरीके से हमें गाजर के भी छोटे छोटे पीस बना लेने हैं। चलिए अब जूस बनाना शुरू करते हैं। तो जूस बनाने के लिए हमने एक मिक्सी का जार लिया है, आपके पास जो भी मिक्सी हो आप ले सकते हैं। इसके बाद हमें चुकंदर और गाजर को मिक्सी के जार में डाल देना है। इसके बाद हमें इसमें थोड़ा सा पानी भी ऐड करना होगा। पानी हम इसमें इसीलिए ऐड कर रहे हैं क्योंकि जब हम इसको ग्राइंड करेंगे तो मतलब ये काफ़ी गाढ़ा हो जाता है, तो इसमें थोड़ी सी पानी की मात्रा भी रहनी चाहिए, जिससे कि जब हम इसका जूस निकालें तो हमें कोई भी दिक्कत ना आए। इसके बाद हम इसके ढक्कन को ढक दे देंगे और इसके बाद हम इसको ग्राइंड करते हैं। तो हमने इसको अच्छी तरीके से ग्राइंड कर लिया है और जैसे कि आप देखेंगे काफ़ी गाढ़ा हो चुका है। चलिए अब हम इसका जूस निकालते हैं। तो जूस निकालने का बहुत ही सिंपल सा तरीका है। आपको कोई भी एक बर्तन लेना है और एक छलनी लेनी है और छलनी में आपको ऊपर से इस तरीके से इस गाढ़े पेस्ट को डालना है और नीचे से आपका जूस आसानी से निकल जाएगा। तो आपको करना क्या है, जो आपके पास चम्मच होगा आपको इस तरीके से चलाना है और नीचे आपका जूस निकलता रहेगा। तो यहाँ पर जो ऊपर गाढ़ा गाढ़ा थोड़ा सा बचेगा इसको आप छोड़ सकते हैं, क्योंकि इसमें भी काफ़ी मात्रा में जूस निकल जाएगा। तो फिलहाल हमने यहाँ पर एक चुकंदर और एक गाजर ली है और इसमें हमारा आराम से दो गिलास जूस निकल जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा जूस निकल चुका है और इसके बाद अब हम इसको थोड़ा सा और टेस्टी बनाने के लिए इसमें कुछ और चीज़ें भी ऐड करने वाले हैं। तो जैसे कि हमने वीडियो के स्टार्टिंग में ही आपको बताया था 80% आपके जूस का स्वाद बढ़ जाएगा। तो जूस के स्वाद को बढ़ाने के लिए हम इसमें थोड़ा सा काला नमक ऐड कर रहे हैं, जिससे कि आपका हाजमा भी अच्छा रहेगा। और इसके साथ ही हम इसमें थोड़ा सा चाट मसाला भी ऐड करने वाले हैं और इसके बाद हम इसको अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे और हमारा जो जूस है बनकर तैयार है। तो दोस्तों चुकंदर का जूस पीने के कई फायदे होते हैं, जैसे कि आपका ब्लड फ्लो बढ़ाता है, हाई ब्लड प्रेशर को मेंटेन करता है, इसमें आयरन, पोटेशियम, फाइबर भरपूर मात्रा में पाया जाता है। तो आप इसको जरूर बनाकर ट्राई करें। तो आपको हमारी आज की recipe कैसी लगी नीचे कमेंट करके जरूर बताएं। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको आने वाले दिनों में ऐसी अच्छी अच्छी recipe और मिलती रहे। तो आज की वीडियो में इतना ही। Thank you for watching.